अस्सलाम दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कैंप चल रहा है इस्लामाबाद के अंदर बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ के लिए। उसमें एक khurramshahzad हैं जो पाकिस्तान की तरफ से एक टेस्ट मैच खेले हुए हैं, उस पर हम बाद में बात करेंगे। मगर उन्होंने Babar Azam और मोहम्मद Rizwan, पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव देखें तो दोनों एक बड़े बल्लेबाज हैं, उन दोनों के सामने बॉलिंग की है। आप ये वीडियो देखिए, आपको अंदाज़ा होगा कि उनकी बॉलिंग बेसिकली मतलब कितनी ज़बरदस्त वो बॉलिंग करते हैं। ये पहला बॉल है, ये कट के अंदर आया, पहला बॉल अंदर आया, Babar Azam को थोड़ा सा लगा भी, और जैसन गिलेस्पी जो हैं कोच हैं वो भी इनकी बॉलिंग को देख रहे हैं। ठीक है, ये इनका पहला बॉल था। अब नेक्स्ट बॉल देखिए, ये नेक्स्ट बॉल इनका पड़ के बाहर निकला, नेक्स्ट बॉल पड़ के इनका बाहर निकला। अब तीसरा बॉल देखिए, ये अंदर आया फिर और क्लीन बॉल्ड Babar Azam। मतलब पूरे का पूरा ये ये नेट के अंदर ही अंदाज़ा बेसिकली आपको हो रहा होता है कि किस तरह से आपको बॉल करनी है, किस तरह ट्रैप करना है बल्लेबाज को, कौन सा बॉलर कितना सियाना है। और जाहिर है Babar Azam को आउट करने की सबकी ख्वाहिश होती है, जब भी नेट लगा होता है हमने देखा है हर बॉलर की ख्वाहिश होती है कि Babar को आउट करो, फिर क्लीन बॉल करना और इस तरह ट्रैप करके करना, पहला अंदर दूसरा बाहर फिर अंदर और क्लीन बॉल, ज़बरदस्त। और जिस इंग्लिश भी देख रहे थे ये वाली। अब देखिए मोहम्मद Rizwan के साथ इन्होंने क्या किया, पहला बॉल ये, और Rizwan के साथ थोड़ी सी वो कर रहे हैं बॉल की मूवमेंट के ऊपर बात। आगे से Rizwan है, दूसरा बॉल देखिएगा कैसे Rizwan कैसे खेल रहे हैं, फिर उन्होंने एडजस्ट कैसे किया khurramshahzad ने भी। देखिए ये दूसरा बॉल <laughs> आगे बढ़ के खेले कि तक स्विंग को तोड़ने के लिए। तो ये है दोस्तों khurramshahzad, और इनके ऊपर मैं हमेशा एक पाकिस्तान का एक मैं आपको माइंडसेट बताता हूँ, जो हमारी हमारा अपना माइंडसेट है ओवरऑल क्रिकेट को लेके। मैं ये नहीं कह रहा किसी को फेवर करना या डिसफेवर करना, ये भी चलता है ऑफकोर्स, बट ज़्यादा क्या होता है हमें चाहिए होता है पेस, कौन डेढ़ सौ की स्पीड से बॉल फेंक सकता है। और अब ये नेट प्रैक्टिस को देख के ना मैंने एक चीज़ का अंदाज़ा तो लगा लिया है, जो थ्रो डाउन होती है ना उनका पेस भी कोई डेढ़ सौ से कम नहीं होता, अच्छा खासा पेस होता है। खासकर पाकिस्तान के एक दो ट्रेनर हैं जो बॉल डालते हैं, बहुत तेज़ डालते हैं। मैंने कई बार बल्लेबाजों को लगते देखे है, बड़े बड़े बल्लेबाजों पाकिस्तान के में सबको लग चुका हुआ है बॉल थ्रो डाउन से, इतना तेज़ बॉल वो आता है। तो आजकल इंटरनेशनल क्रिकेट में आप स्पीड को क्या लेना है, आपको एक्यूरेसी चाहिए, आपको बॉल की मूवमेंट चाहिए और दिमाग चाहिए। मैं आपको थोड़ा सा कंपैरिजन बताता हूँ khurramshahzad का वर्सेस शाहीन अफरीदी वर्सेस नसीम शाह और वर्सेस हारिस रऊफ। khurramshahzad 24 बरस के हैं, हारिस रऊफ लगभग 30-31 बरस के हैं। khurramshahzad 46 फर्स्ट क्लास मैच खेल चुके हैं, हारिस रऊफ ने महज 9 फर्स्ट क्लास मैचेस खेले हैं। वो भी मैं आपको डाटा बता देता हूँ, उसमें भी उनके जो रिकॉर्ड है, 9 मैचेस में 32 विकेट्स हैं, सिर्फ 2 टाइम फाइवर है और फाइवर है और 3.8 की इकोनॉमी है इनकी।
इन ये जो मैंने आपको कंपैरिजन इनके नसीम शाह के, नसीम शाह से भी ज़्यादा फर्स्ट क्लास मैचेस खेले। नसीम शाह हमारे मतलब पाकिस्तान टीम में आने से पहले अच्छे खासे रेड बॉल क्रिकेट खेल चुके थे। उनके थर्टी फर्स्ट थर्टी वन जो हैं फर्स्ट क्लास मैचेस हैं नसीम शाह के, 102 विकेट्स हैं, पाँच दफ़ा चार हैं और चार दफ़ा पाँच विकेट्स हैं। नसीम शाह की हम बात करें 3.56 की इकोनॉमी बनती है नसीम शाह की, जबकि खुर्रम शहजाद की फोर्टी सिक्स मैचेस हैं फर्स्ट क्लास मैचेस, 141 141 विकेट्स हैं इनकी और बेस्ट हैं टेन फॉर सेवेंटी एट रन, ये इनके बेस्ट हैं। पाँच दफ़ा पाँच विकेट्स लिए, तीन दफ़ा चार लिए और एक दफ़ा दस विकेट लिए। लगभग साढ़े तीन की इनकी इकोनॉमी है, थ्री पॉइंट फोर या शायद फाइव है। और शाहीन की बात करें तो 38 फर्स्ट क्लास मैचेस हैं, यानी इनके शाहीन से भी ज़्यादा मैचेस हैं, इनके खुर्रम शहजाद से, इनके हारिस रऊफ से भी ज़्यादा मैचेस हैं और नसीम से भी ज़्यादा मैचेस हैं। आप अंदाज़ा करिए कि हारिस रऊफ तीस बरस के हैं, ये चौबीस बरस के हैं। चौबीस बरस की उम्र में इनके first class matches Haris Rauf से ज़्यादा हैं और आप इनको वनडे पर्सपेक्टिव नहीं समझते हैं। आप इनको वनडे यानी जो लॉन्गर क्रिकेट खेला है आप उनको वनडे पर्सपेक्टिव नहीं समझते, जो बिल्कुल नहीं खेला हुआ आप उनको वनडे पर्सपेक्टिव। मैं अगेन किसी एक के नहीं कर रहा, इवन के नसीम शाह को मैं समझता हूँ पाकिस्तान का बेस्ट बॉलर है। अब तमाम फॉर्मेट की अगर बात करें तो मुझे लगता है, अगरचे मैंने अभी रैकेट डोमेस्टिक का देखा तो शाहीन का सबसे अच्छा है, बट हर एक का अपना एक पर्सपेक्टिव। मुझे लगता है कि नसीम शायद बाज़ कंडीशन में हमारे प्राइम बॉलर बन जाते हैं, खासकर अगर वनडे क्रिकेट की आप बात कर रहे हो तो। बहुत से लोग इसको इसके ऊपर डिबेट है, ऑफकोर्स सब उन्नीस बीस का फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि इन सबसे ज़्यादा मैचेस खेले हुए खुर्रम शहजाद, उन्होंने एक टेस्ट मैच खेला ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, उस एक मैच की दोनों इनिंग्स में इन्होंने स्टीव स्मिथ को आउट किया, एक मैच की दोनों इनिंग्स में। और बाकी जो आउट किया इन्होंने डेविड वार्नर को आउट किया, लबुशैन को आउट किया, स्मिथ को दो बार किया, मिचेल मार्श को आउट किया, यानी की बैटर हैं उनके ऑस्ट्रेलिया के। एक मैच में इन्होंने पांच विकेट्स लिए हैं और इनके लिए। अब आप अंदाज़ा कर लीजिए कि मतलब पहला मैच खेल रहे हैं और इतनी धांसू टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, पर्थ के अंदर, तो मतलब एक होता है ना दबाव यार, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेल रहे हैं ये अच्छे हैं। मैं अगेन कोई एडवोकेट नहीं कर रहा, मैं मुझे मीर हमजा बहुत अच्छे लगते हैं, वो इसलिए कि आपके डोमेस्टिक सर्कल से उठ के आए हैं। मीर हमजा का भी यही प्रॉब्लम सब कहते हैं कि उनका पेस नहीं है, जिस वो स्पिनर हैं, ऐसे हैं जैसे स्पिनर है, 130 तक 135 तक पेस करते हैं वो भी और ये भी, और अगर आपके पास स्विंग है। और फिर मैं अगेन बात करता हूँ, आप बाकी दुनिया को देख लीजिए, पेस की तरफ सबकी ख्वाहिश है कि पेस हो, बट मुझे लगता है कि पेस से ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी बहुत मैटर कर रही होती है, जबकि लाइन एंड लेंथ बहुत मैटर कर रही होती है। पेस से अगर आप रन खा रहे हैं, लगातार खा रहे हैं, उसकी उससे बेहतर ही खासकर वनडे क्रिकेट की, जो कि आप चैंपियंस ट्रॉफी होने वाली है, मुझे लगता है कि वनडे क्रिकेट की पर्सपेक्टिव में आपको अच्छी लाइन लेंथ वाला बॉलर चाहिए और ऐसा चाहिए जो लंबी क्रिकेट खेला हो, ज़्यादा खेला हो, जिसको बैट्समैन आउट कर, करना आता हो। क्योंकि टी ट्वेंटी के अंदर तो स्लॉग करके कोई भी मैं सलमान भट्ट की बात बड़ी अच्छी लगती है मुझे, वो कहते हैं कि बुरी बॉल होती है, बाउंड्री के ऊपर कैच होता है, वो भी बड़ा अच्छा कैच होता है, इसलिए विकेट मिलती है, और बॉलर यूं कर रहा होता है, ये कर रहा होता है कि मैंने आउट कर दिया, हालांकि वो छक्का भी हो सकता है। तो टी ट्वेंटी स्लॉग मारेगा, कोई भी विकेट मिल जाएगी। इसमें भी इकोनॉमी का बहुत मैटर कर रहा होता है, जो कि हमारे बॉलर्स की काफ़ी बिगड़ी हुई है, सिवाय आप मेरा ख्याल है कि नसीम के अलावा शायद, मतलब वाइट बॉल की अगर हम बात करें तो। तो ये है एक, तो इसीलिए सब आ रहे हैं कि एक्यूरेट बॉलर चाहिए, पेसी नहीं चाहिए। हाँ, एक्यूरेसी के साथ पेस मिल जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है, इसमें कोई शक नहीं है। जैसे आप इंडिया देख लीजिए, तीनों बॉलर उनके 145 को टच कर रहे होते हैं, उससे ऊपर भी जा रहे होते हैं। आप ऑस्ट्रेलिया देख लीजिए, मतलब पैट कमिंस को देख लीजिए, मिचेल स्टार्क तो खैर fast genuine fast bowler type है, बाकी भी इस तरह से हैं। बट हमें वनडे क्रिकेट के अंदर बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। वहाँ पे हमें आप वनडे वर्ल्ड कप देख लीजिए, एशिया कप देख लीजिए, आपके पास तीन प्राइम बॉलर खेले थे, नसीम, एशिया कप की मैं बात करूँ, नसीम, शाहीन और हारिस खेले थे, मगर आपने बुरी तरह स्ट्रगल किया, इवन कि हम श्रीलंका से हार गए थे। फिर वर्ल्ड कप में नसीम नहीं थे, बाकी आपके पास बॉलर थे, फिर हमें समझ नहीं आ रही थी कि किस तरह बाकी को आउट करें। हमने चार चार सौ रन भी खाए, न्यूजीलैंड से खाए, साढ़े तीन तीन सौ रन भी हमने खाए हैं। तो ये इस तरह से हुआ। दोस्तों मुझे लगता है कि आप जो आपके डोमेस्टिक क्रिकेट में ज़्यादा अच्छा खेला है, वहाँ पे इंप्रेसिव बॉलिंग की है, उसको थोड़ी रिस्पेक्ट देनी चाहिए। वनडे के अंदर भी इसको ट्राई आउट कर लेना चाहिए, कोई हर्ज नहीं। जैसे मीर हमजा हैं, खुर्रम शहजाद हैं, इनमें क्योंकि ये तो साफ है ना कि वनडे के अंदर आपने हारिस रऊफ को नहीं लेना, आपके पास शाहीन, नसीम दो नाम तो आते हैं, आमिर का नो वन नोस, इवन कि आमिर को खुद नहीं पता कि वो वनडे क्रिकेट की तरफ आना भी चाहेंगे या नहीं आना चाहेंगे, या क्रिकेट बोर्ड, क्योंकि अब लीग की इजाज़त दे रखी है उन्होंने, ये साफ दिख रहा है कि शायद वो पाकिस्तान के लिए वनडे क्रिकेट के लिए पाकिस्तान भी अब इतना इंटरेस्ट ना ले रहा हो। तो आपके पास है, हाँ मैं समझता हूँ वसीम जूनियर वनडे के अच्छे बॉलर हैं, जो कि ज़्यादातर उनको टी ट्वेंटी खिलाया जाता है, अदर रिवर्स स्विंग अच्छी करते हैं, दस ओवर के अच्छे बॉलर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। वसीम जूनियर के एक अच्छा हमारे पास है, आमिर जमाल है। तो ये वो पर्सपेक्टिव है जिनको चांसेस देने चाहिए और ट्राई आउट कर लेना चाहिए। अभी छः सात माह पड़े हैं कि आपको चैंपियंस ट्रॉफी के लिए बेसिकली तीन चार फास्ट बॉलर कौन से चाहिए और दो तीन स्पिनर्स भी कौन से चाहिए, ये भी हमारा है थोड़ा सा। तो दोस्तों ये ये खुर्रम शहजाद थे, मुझे लगा कि इनके ऊपर बात जरूर होनी चाहिए, खासकर नेट के अंदर इन्होंने बड़ी इंप्रेसिव बॉलिंग की है। टेस्ट के अंदर पाकिस्तान का हिस्सा है, अगरचे सिर्फ एक मैच खेले उसके बाद इंजरी की वजह से बाहर हो पाए, बट एक अच्छे पर्सपेक्टिव बॉलर हैं और मुझे लगता है कि इनको कोई शक नहीं है कि अगर आप और कहीं नहीं तो ए टीम के साथ वनडे क्रिकेट में भी ट्राई आउट करें और कहीं कहीं पाकिस्तान अगर छोटे मोटी टीमों के साथ खेलते हैं तो उनमें ट्राई आउट करके देख लेना चाहिए, हो सकता है वनडे के लिए भी ये अच्छे इंप्रेसिव बॉलर हों। आपकी क्या राय है, अपने राय कमेंट की सूरत में जरूर बताइएगा। मेरे तरफ से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।